नमस्ते फ्रेंड्स, हाय, मैं Mani Bhattacharya और welcome to my YouTube channel Bengal Tigress Mani. आप लोगों के लिए मैं इतना अच्छा अच्छा funny makeup and everyday short videos बना रही हूँ, शॉर्ट्स बना रही हूँ। होप सो आप लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोगों को कमेंट्स देख के मुझे पता चल रहा है कि आप लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है और आप लोगों के प्यार और आशीर्वाद के बिना मैं कभी आगे नहीं आ सकती। तो आप लोग इतना ही प्यार और आशीर्वाद मुझे करके करते रहिए। और मेरे movie son of Bihar, son of Bihar एक मतलब एक अद्भुत नाम, और आप लोग इतना सारा प्यार और आशीर्वाद दिए हैं ताकि इसका वन मिलियन व्यूज़ आ गया है। और ऐसे ही प्यार करते रहिए। ये बहुत ही मतलब भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में ऐसे टॉपिक पे मूवी इससे पहले जितना मैं जानती हूँ नहीं बनी है। तो सभी लोग बहुत एक्साइटेड हैं। जो लोग देखे हैं वो लोग जानते हैं कि एक एडुकेशन सिस्टम के ऊपर बनी है मूवी। एडुकेशन सिस्टम मीन्स खाली not only Bihar, आ, मतलब son of Bihar मतलब बिहार केंद्र करके ही, बिहार को सेंटर में रख के मूवी ऐसा नहीं, काफ़ी सारे जगह है जहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल को एकदम मतलब प्राइवेट स्कूल एकदम प्रेशर दे रहा है। मतलब प्राइवेट स्कूल इतना ज़्यादा बन चुका है जहाँ पे बहुत ज़्यादा कोई कोई मैंने हर प्राइवेट स्कूल नहीं बोलूँगी क्योंकि मैं भी प्राइवेट स्कूल में पढ़ी हूँ, वो इंडिया में टॉप फाइव स्कूल में था विवेकानंद मिशन स्कूल। तो मैं जानती हूँ कि हर कोई प्राइवेट स्कूल भी बहुत एक्सपेंसिव नहीं है, लेकिन अभी तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। और जो बच्चे लोगों के मम्मी पापा चाहते हैं कि उनके बच्चे लोग आगे जाए, वो लोग आगे ले मतलब पढ़ा नहीं पा रहे। लेकिन यहाँ पे जो है एक टीचर जिसका किरदार मैं कर रही हूँ, बहुत ही अच्छा कैरेक्टर है। आ, तो मतलब मुझे इतना अच्छा लगा वो परफॉर्म करते हुए, बहुत अच्छा लगा मुझे, क्योंकि मैं हमेशा देखती हूँ कि मूवी में मेरा क्या कैरेक्टर है। तो इसमें जब मैंने सुनी रवि सिन्हा जी के पास मैंने जब एक्सप्लेन एक्सप्लेन मतलब कहानी सुनी मैं, तो जब वो उन्होंने सोचा कि मुझे टीचर के किरदार में आ, कास्ट किए हैं, तो मैं बहुत खुश हो गई। मैं thanks बोली उनको। और ये आ, मतलब मुझे बहुत अच्छा लगा था कि कैप्टन वीडियो ये ऐसे मूवी आप लोगों को गिफ्ट कर रहा है। और आ, मतलब इंडस्ट्री भी सोचेंगे कि आगे ऐसे ही टॉपिक के ऊपर मूवी बने। जो मैं बोल रही थी कि मैं गवर्नमेंट स्कूल की टीचर था, मुझे काफ़ी सारे मतलब लोग मुझे ऑफर दे कि प्राइवेट स्कूल में मैं टीचर बन जाऊँ, प्राइवेट स्कूल में पढ़ाऊँ तो मेरा फीस ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन मैं बोली कि नहीं, मैं गवर्नमेंट स्कूल में ही पढ़ाऊंगी जहाँ पे गरीब गरीब घर से, बहुत लोअर मीडियोकर फैमिली से, लोअर फैमिली से, लोअर क्लास फैमिली से बच्चे लोग आते हैं, जिन लोगों का माता पिता आ, उन लोगों को मतलब शिक्षा देने चाहते हैं, ज़्यादा पैसा उन लोगों के पास नहीं है, तो मैं उन लोगों को ही पढ़ाऊंगी, गवर्नमेंट स्कूल में ही पढ़ाऊंगी। इसमें मेरे ऊपर भी मतलब टीचर जो थी आ, तो उनको बहुत टॉर्चर किया जाए, बहुत टॉर्चर करते हैं। वो एक आ, मतलब आवेदन करते हैं एक लॉयर के पास कि आप ये केस लड़िए, मेरे मैं पूरे गांव वालों के होके मैं ये केस लड़ना चाहती हूँ। तो वो है हीरो खेसारी जी, उनके पापा, जो बोले डेफिनेटली मैं लड़ूंगा, लेकिन उनका भी मौत हो गया। उसके बाद सभी लोग, मैं उनके पास जाके बोलती हूँ कि आप लड़िए, आप ही हैं अभी, और वो मुझे बोले कि नहीं, आप लोगों के वजह से मैंने खो दिया मेरे पापा को और मैं ऐसे कुछ भी नहीं आ, करूँगा, मुझे कभी आप लोग आपके पास नहीं मिलेंगे, आप लोगों के वजह से आ, मैं मेरा पिताजी को खो दिया हूँ, सो आप लोग चले जाइए। फिर वो मुझे भी इंसल्ट करके भगा दिया। लेकिन मेरा तो एक ही मकसद था कि मैं गवर्नमेंट स्कूल में ही पढ़ाऊंगी और जो बच्चे लोगों के मम्मी पापा उन लोगों को शिक्षा देना चाहता है, मैं उन लोगों को ही पढ़ाऊंगी जो खर्चा ज़्यादा नहीं कर पाते हैं, क्योंकि वो लोग प्राइवेट स्कूल में क्या होता है ना, जो गरीब घर से है ना, वो लोग शायद एक महीने में जितना कमा रहे हैं, प्राइवेट स्कूल का बच्चे का एक महीने का फीस वो है। ऐसा नहीं होना चाहिए। जो प्राइवेट स्कूल ऐसे दिल्ली का भी हाल ही में एक मतलब ऐसे किया जा रहा है कुछ कुछ जगह पे, खाली दिल्ली बिहार कई जगह, मतलब हर जगह पे शिक्षा को प्रायोरिटी देना चाहिए। बच्चे लोग को पढ़ा मतलब आगे एजुकेशनल सिस्टम को आगे लेके जाइए। इसमें पैसा एक लिमिट में, लिमिट क्रॉस होना चाहिए। मैं तो ये चाहती हूँ कि लिमिट में रख के आगे लेके जाइए। और रवि सिन्हा जी कैप्टन वीडियो ऐसे स्टोरी जो सोचे हैं, जिसके ऊपर वर्कआउट किया है, thanks to Ravi Sinha ji, thanks to captain video कि आप लोगों को, आप लोगों के वजह से आ, इतना अच्छा एक टॉपिक पे भोजपुरी इंडस्ट्री कुछ दर्शकों को एक अच्छा वाला गिफ्ट दे रहा है। तो मैं चाहती हूँ कि पूरी इंडस्ट्री ऐसे ऐसे टॉपिक में काम करे, ऐसे सोचे। लव स्टोरी एंड काफ़ी सारे लव स्टोरी तो सभी करते हैं, मैं भी खुद कितना मूवीज़ किया हूँ, मेरे से जो लोग सीनियर है वो लोग भी किया है, लेकिन कुछ टॉपिक ऐसा होना चाहिए जिसमें ऐसे ऐसे टॉपिक में काम किया जाए। और thanks to Khesari ji, Khesari ji भी मतलब उनको तो लॉयर के मतलब मेकअप पे मतलब इतने अच्छे परफॉर्म किया है। आप लोग जानते हैं he is a मतलब royal star and energetic star, energetic performer. तो उन्होंने भी इतना अच्छा किए हैं, सब लोग इतना प्यार उनको तो करते ही हैं, इसके बाद और ज़्यादा प्यार उनको करने लगे हैं। तो उनका भी परफॉर्मेंस आप लोग देखे होंगे, मूवी तो देखेंगे तो धमाल मचेगा, मैं जानती हूँ। तो कब थिएटर में आएगा उसका इंतज़ार तो पूरे यू पूरे आप लोग कर रहे हो, मैं कर रही हूँ, पूरे यूनिट कर रहे हैं कि कब आएगा, कब तहलका मचाएगा son of Bihar. और उसी के साथ आप लोग भोजपुरी इंडस्ट्री में आप भी बहुत अच्छा स्टोरी में काम चल रहा है, काम कर रहे हैं, काफ़ी सारे एक्टर एक्ट्रेस सब लोग सोचते हैं कैरेक्टर लेके, तो बहुत अच्छा भी लगता है काम करने में हम लोगों को। और ऐसे टॉपिक में काम करने में तो खुद को परफॉर्म मतलब खुद को एक एक्टर एक्ट्रेस साबित करने में भी बहुत मतलब अच्छा लगता है कि हाँ मैं कुछ कर रही हूँ, हाँ मैं कुछ नया कर रही हूँ। तो मैं भी हमेशा चाहती हूँ कि कुछ नया आप लोगों को देते रहूँ। और रूप मेरे प्यार का आप लोग जाके ज़रूर देखिए, रिव्यूज़ दीजिए। और मेरा काफ़ी सारा मूवीज़ अभी शूटिंग भी होने वाला है और मेरा मूवीज़ रिलीज़ भी हुआ है काफ़ी सारे। आप लोग जानते हैं कि मेरा और भी बहुत सारा मूवीज़ मेरा आ, कल्लू जी के साथ इस साल मेरा कल्लू की दुल्हनिया रिलीज़ हुआ है, आ, आ, कौन अपना कौन पराया पिछले महीने रिलीज़ हुआ है, जबरिया फेरे गौरव जी के साथ रिलीज़ हुआ है, सात फेरों के सातों वचन बिफोर you में, बिफोर you Bhojpuri में रितेश जी के साथ मेरा मूवी आया था, जिसका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। मुझे इतने लोगों फ़ोन किया और इतने कमेंट्स आप लोगों का मन मतलब मिला कि बहुत अच्छा लगा। लास्ट सीन इतना इमोशनल स्टोरी, इतना मतलब ट्रायंगल लव स्टोरी, संजना थी उसमें, मतलब रितेश जी, संजना और मेरा, हम लोगों का ट्रायंगल था। और आ, संजना का भी कैरेक्टर बहुत अच्छा था कि वो बोली है कि मतलब वो एक आ, मतलब उनका मैरिड बहू है और वो मतलब उनका दोस्त का आ, मतलब उनका दोस्त का ब्रेन ट्यूमर जो इसका किरदार मैं कर रही हूँ, तो वो जानती थी कि मैं मरने वाली हूँ, तो वो सेक्रीफाइस किया। और मैं रितेश जी, मैं नहीं जानती थी, रितेश जी भी नहीं जानते थे हम लोग, आ, लेकिन वो जानती थी और उन्होंने स्वीकार भी किया कि हाँ मेरा दोस्त तो कुछ दिन का मेहमान है, वो उसके साथ शादी करे तो ठीक है, बाद में मुझे रिवील कर रहे हैं। तो बहुत अच्छा स्टोरी, बहुत इमोशनल स्टोरी, लास्ट में मैं मर रही हूँ। और जो सॉन्ग था जो जो विदाई मुझे कर रहे हैं सजा के सब चीज़ें, किरण जी तो आप लोग जानते हैं मतलब कैसे एक्ट्रेस है आप, किरण यादव जी तो आ, मतलब मैं खुद उनकी फ़ैन हूँ, बहुत अच्छी एक्ट्रेस है, आप लोग जानते हैं, इतना सीनियर एक्ट्रेस है, इतना अच्छे, उनका रोना देख के किसी का भी रोना आ जाएगा, ऐसा परफॉर्मर है वो। और बहुत अच्छा स्टोरी उसका मिला। जी बायोस्कोप का पहला मूवी था लाडो मदरशिया जी के साथ मेरा, मूवी का नाम था प्रीत की साया, जी बायोस्कोप का पहले मूवी था, मतलब जो लोग वो खुद मतलब होम प्रोडक्शन का मूवी था। प्रीत की साया भी बहुत अच्छा हॉरर स्टोरी था। मैं घूंघट में घोटाला, कुंवारी कन्या सभी हॉरर मूवी किया हूँ, लेकिन उसमें क्या था ना, उस पर भूत मैं नहीं थी, भूत दूसरी हीरोइन थी। लेकिन इसमें जो है, इसमें भी मैं मेरे आ, मतलब भूत कोई और थी, लेकिन भूत का जो किरदार था ना, वो सब चीज़ें मैं टोटली कर पाई। तो मैं बहुत सेटिस्फाइड थी जब स्टोरी सुनी। मैंने ये बोल दिया था पहले ही कि मैंने दो मूवी किया, घूंघट में घोटाला, कुंवारी कन्या, लेकिन उसमें मेरा करने का काम कुछ नहीं था। मैं हाँ मेरा एक्टिंग करना था, मैं एक्टिंग किया, one of the important character भी था, लेकिन भूत मैंने भूतनी मैं नहीं थी। लेकिन इसमें मेरा कैरेक्टर क्या है, तो वो लोग मुझे बोले थे कि जो भूतनी बनी है उसका सब चीज़ें आप में ही हो रहा है और आपके ऊपर भर हो रहा है और आप ही सब चीज़ें कर रहे हो। तो मैं सुन के बहुत अच्छा, आप लोग प्रीत की साया ज़रूर मतलब देखो, फिर से देगा चैनल में। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगी जी बायोस्कोप को कि फिर से ये मूवी देने के लिए, मतलब आप लोगों के लिए फिर से चल लगाए मूवी चैनल में, आप लोग ज़रूर देखो। तो ये काफ़ी सारा मूवीज़ मेरा पिछले महीने रिलीज़ हुआ है, तो मैं बहुत हैप्पी थी। और अभी मेरा son of Bihar का ट्रेलर रिलीज़ हुआ, उसका भी धमाकेदार परफॉर्मेंस, धमाकेदार ट्रेलर, आप लोगों का अच्छा परफॉर्म मतलब अच्छा रिव्यूज़ मिल रहा है, अच्छा लग रहा है। और रूप मेरे प्यार का भी मतलब मैं लड़की थी, मतलब मेरा जो स्ट्रगल दिखाया गया ना कि किसी को प्यार करते हैं, फिर घर के मतलब प्रेशर में दूसरे किसी को शादी करते हैं, फिर जिसको प्यार करते हैं उसको छोड़ नहीं पाया, फिर उसको ढूंढने लगता है, फिर वो भी लास्ट में स्वीकार नहीं कर रहा है कि नहीं ये तो किसी और से शादी किया, अब इसको क्या रखूँ मैं, ये तो मतलब खराब लड़की बन गई है, इसका तो अब कुछ नहीं है सम्मान बचा हुआ, मैं इसको मतलब वो जो स्ट्रगल, बहुत बढ़िया स्ट्रगल दिखाया। तो ऐसा होता है कई सारे लड़की लोगों के साथ ऐसा होता है। तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग ज़रूर देखो और मनी को इतना ही प्यार और आशीर्वाद देते रहो। मैं आप लोगों के लिए जीती हूँ और जीती रहूँगी। बस आप लोगों से मेरा बहुत मोहब्बत है, बहुत प्यार है। मेरे दर्शक के दर्शक के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ। अच्छा मूवीज़ आप लोगों को देने का कोशिश मेरा जारी है और जारी रहेगी। और thank you so much, thank you, धन्यवाद। रवा लोगिन के मैं ये आ, कह के चाहता नहीं कि मेरा आ, हमार आ, एक मूवी एगो मूवी रूप मेरे प्यार का की ट्रेलर, रूप मेरे प्यार का मूवी आ चुकल बा, आप लोग जाके ज़रूर देखी। और मेरा और एक और हमार एगो मूवी Son of Bihar की ट्रेलर भी ट्रेलर रिलीज हो चुकल बा, तो उसको भी ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद दी। और आप लोगों के लिए मैं वीडियोस बना रही हूँ, न्यू चैनल लॉन्च किया बंगाल टाइग्रेस Mani, इसको ढेर सारा प्यार दीजिए। आप लोग ही हैं, आप लोग ही मेरा चैनल को आगे ले जा सकते हैं, तो प्लीज़ वीडियोस अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। आप लोग भी आप लोगों के फेसबुक, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम हर जगह पे लिंक देके शेयर कर दीजिए मेरा वीडियो शॉर्ट्स जितना भी हो रहा है, क्योंकि मैं अभी शॉर्ट्स के कॉन्सेंट्रेट कर रही हूँ, शॉर्ट्स बना रही हूँ। शॉर्ट्स थोड़ा हो जाएगा क्योंकि आजकल चैनल मोनेटाइज के लिए शॉर्ट्स में टेन मिलियन व्यूज़ होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं बोलती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए। और इसके बाद मैं वीडियोस पे कंसंट्रेट करूँगी, तो वीडियोस का काम थोड़ा वर्कआउट थोड़ा कम कर रही हूँ मैं अभी, शॉर्ट्स के ऊपर ही मैं कंसंट्रेट कर रही हूँ, क्योंकि थ्री मंथ्स के अंदर, तीन महीने के अंदर मुझे टेन मिलियन व्यूज़ चाहिए। सो आप लोग ही, आप लोग दर्शक भगवान होते हैं, तो आप लोग कुछ भी कर सकते हो। आप लोग रातों रात मेरे यूट्यूब के मिलियन ले जा सकते हो। सो इतना प्यार दो, क्योंकि काफ़ी सारे लोग नहीं जानते हैं, तो आप लोग देखो, शेयर करो, और अगर अच्छा लगे तो डेफिनेटली शेयर करो और सब्सक्राइब करो।